सत्रह देशों के राजनयिकों का कश्मीर दौरा, दौरे का हिस्सा नहीं ईयू का डेलीगेशन, घाटी में अलग अलग नेताओं और अधिकारियों से मुलाकात। केंद्र सरकार ने बाढ़ राहत के नाम पर बिहार से किया भेदभाव, सीएम नीतीश कुमार को दिखाई उनकी राजनीतिक हैसियत। निर्भया केस के चारों दोषियों को 22 जनवरी की सुबह सात बजे दी जानी है फांसी। सुप्रीम कोर्ट में सीनियर मोस्ट जज करेंगे सुनवाई, वकील ने कहा निष्पक्षता के साथ नहीं की गई जाँच। दिल्ली-एनसीआर में एक दिन में आग लगने की दूसरी घटना, सेक्टर 24 के ESI अस्पताल में लगी आग, 40 मरीजों को दूसरे हॉस्पिटल में किया गया शिफ्ट। दिल्ली-एनसीआर में बारिश के बाद दिन में शीतलहर शुरू, बारिश ने बढ़ाई दिल्ली-एनसीआर की ठंड, आगे पाँच डिग्री तक गिरेगा तापमान। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Nation LIVE में। मैं हूँ आपके साथ बबली शर्मा। क्या केंद्र सरकार बाढ़ राहत के बहाने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को उनकी राजनीतिक हैसियत का एहसास दिला रही है? ये सवाल तब उठा जब बीते मंगलवार केंद्र के जरिए राज्य को बाढ़ राहत के लिए उनसठ सौ आठ करोड़ रुपए जारी किए गए। बिहार में पिछले साल दो बार भीषण बाढ़ आई, लेकिन इसके बावजूद बिहार की मांग पर विचार नहीं किया गया। मंगलवार को दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आपदा राहत फंड में राज्यों की मांग पर विचार के लिए एक बैठक आयोजित की गई थी। बैठक में केंद्रीय वित्त मंत्री सी-, निर्मला सीतारमण भी मौजूद थीं। इस बैठक में कर्नाटक को सर्वाधिक अठारह सौ उनसठ करोड़ रुपए राहत राशि दी गई। मध्य प्रदेश को सत्रह सौ उनचास करोड़ रुपए और उत्तर प्रदेश को नौ सौ छप्पन करोड़ रुपए की राशि देने का निर्णय हुआ। नागरिकता संशोधन कानून और राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर के खिलाफ पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा की गांधी शांति यात्रा की शुरुआत हो गई है। इस यात्रा में शामिल होने के लिए मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया पर एनसीपी चीफ शरद पवार पहुँच गए हैं। उनके साथ नवाब मलिक, प्रकाश आंबेडकर और पृथ्वीराज चव्हाण भी मौजूद हैं। मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया की यात्रा शुरू हो गई है और कई राज्यों से होते हुए दिल्ली में खत्म होगी। गांधी शांति यात्रा के दौरान सरकार से मांग की जाएगी कि वे संसद में घोषणा करें कि राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर नहीं कराई जाएगी। यात्रा महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा से होकर 30 जनवरी को दिल्ली के राजघाट पर खत्म होगी।
तो वहीं निर्भया केस के चारों दोषियों को फांसी पर लटकाए जाने की तारीख मुकर्रर होने के बाद जहां फांसी देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, तो वहीं दोषियों की कोशिश इस बात की है कि उन्हें मिलने वाली फांसी की सजा और देरी होती जाए। इस कड़ी में दोषियों की ओर से एक कोशिश की जा रही है क्यूरेटिव पिटीशन के जरिए, जिसे दोषी विनय कुमार शर्मा की ओर से आज गुरुवार को दाखिल कर दिया गया। चार दोषियों में से एक विनय कुमार शर्मा की ओर से क्यूरेटिव पिटीशन दाखिल की गई है। वकील एपी सिंह ने कहा है कि हमने 2017 में पवन गुप्ता की ओर से दायर एसएलपी की प्रमाणित प्रति के लिए पटियाला हाउस कोर्ट में अर्जी दायर की थी। तो वहीं दिल्ली-एनसीआर में एक दिन में ही आग लगने की दूसरी घटना सामने आई है। पटपड़गंज के बाद नोएडा के सेक्टर-24 के ईएसआई अस्पताल में आग लगी है। आग बुझाने के लिए दमकल की 6 गाड़ियां मौके पर पहुंच गई हैं। आग के कारण चारों ओर धुआं फैल गया है, जिससे लोगों को सांस लेने में खासी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। आग लगने के कारण अस्पताल में अफरा-तफरी मच गई है। आग के कारण यहां भर्ती करीब 40 मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कराया गया है। ग्राउंड फ्लोर पर काफी धुआं फैल गया है। माना जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी है। नोएडा से पहले दिल्ली के पूर्वी दिल्ली के पटपड़गंज इंडस्ट्रियल एरिया की एक फैक्ट्री में आग लग गई। मौके पर दमकल की 30 गाड़ियां पहुंच गई हैं। आग बुझाने की कोशिश जारी है। इस हादसे में एक शख्स की मौत हो गई है। अब नोएडा सेक्टर-24 के ESI अस्पताल में आग लगी हुई है। आग लगने का कारण अभी साफ नहीं हो पाया है। हालांकि किसी की भी जनहानि की सूचना नहीं है। तो वही खबर यूपी के संभल से है। दरअसल बहजोई में पप्पू अली इस्लाम नगर रोड बहजोई का निवासी है, जो साइकिल व मोटरसाइकिल मैकेनिक की दुकान डीआर फैक्ट्री के सामने चला रहा था। पप्पू ने बताया कि रोज की तरह शाम को हम दुकान बढ़ाकर अपने घर चले गए। हमारे लिए मकान मालिक ने रात लगभग 12 बजे के करीब घर जाकर सूचना दी कि तुम्हारी दुकान में आग की लपटें निकल रही हैं। यह सुन दुकान स्वामी पप्पू और परिवार के लोग दुकान की तरफ दौड़े तो जाकर देखा कि दुकान के ताले टूटे पड़े हैं और दुकान के अंदर आग जल रही है। यह देख परिवार वालों के होश उड़ गए। उन्होंने तुरंत फायर ब्रिगेड को सूचना दी। मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ी ने आग पर काबू पाया। जब तक सारा सामान जलकर राख हो चुका था। दुकान स्वामी पप्पू ने बताया कि साढ़े चार लाख का दुकान में हमारा सामान जलकर राख हो गया है। साथ ही दुकान स्वामी ने अज्ञात के लोगों अज्ञात लोगों के खिलाफ थाने में पहुंचकर तहरीर दी है। खबर असम के नौगांव से, जहां नौगांव पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पुलिस के हत्थे दो ड्रग्स व्यापारियों की सरगना चढ़े हैं। जानकारी के अनुसार नौगांव जिला सदर थाना के उप परिदर्शक गौरव ज्योति महंत के नेतृत्व गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के एक दल ने बीते मंगलवार को जिले के महारीआटी बाईपास एक तलाशी अभियान चलाया। इस दौरान डीमापुर की ओर आ रही एएस इक्कीस जी गाड़ी की तलाशी में पुलिस ने पूरे 16 पैकेट हेरोइन बरामद की है। वहीं गाड़ी में सवार दोनों युवकों को पुलिस ने हेरोइन के साथ गिरफ्तार कर लिया है। ये दोनों ड्रग्स माफियाओं ने पिछले कई दिनों से पुलिस की नाक में दम करके रखा हुआ था।
এই সিহঁত দুটাক মাজত দিয়ক আপোনালোক চাইডত
वहीं पुलिस ने बताया कि ये दोनों एक साबुन के पैकेट में उक्त हेरोइन को छुपाकर ले जा रहे थे। गिरफ्तार युवकों की पहचान मोरीगांव जिले के निवासी आटुबूर रहमान और दूसरा त्रिपुरा का रहने वाला अब्दुल हानिफ बताया गया है। तो वहीं जिले के पुलिस अधीक्षक ने बताया कि उक्त हेरोइन डीमापुर से मोरीगांव ला रहे थे।
এই সিহঁত দুটাক মাজত দিয়ক আপোনালোক চাইডত।
চ'ৰ্চবিলাকক হিট কৰি আছিলোঁ যোনে ইয়াতে ছাপ্লাই কৰি আছে। কিন্তু তাৰ বাহিৰেও আমাৰ তাত এটা বিশেষ ইনফৰমেশ্যন আছিলে কি স্পেচিয়েলি ডিমাপুৰৰ পৰা আমাৰ অসমৰ বিভিন্ন জেগালৈ আৰু স্পেচিয়েলি বাহিৰা ষ্টেটলৈও এই ৰাস্তাৰে কৰিডৰ হিচাপে ইউজ কৰা হয় আৰু ড্ৰাগছৰ বহুত পৰিমাণ ইয়াৰ পৰা যায় বুলি আমি এটা খবৰ পাই আছিলোঁ। যিহেতু ডাইৰেক্টলি নগাঁও টাউনত সেইখিনি নোসোমাই বা নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত এইখিনি নোসোমাই, তাৰ বিষয়ে ইনফৰমেশ্যনটো পাবলৈ অলপমান কঠিন। তাৰ বাহিৰেও আমি কিন্তু চ'ৰ্চ কিছুমান এংগেজ কৰি ৰাখিছিলোঁ ৰিগাৰ্ডিং ট্ৰানজিট এক্টিভিটিছ। সেই ইনফৰমেশ্যনৰ ভিত্তিতে আজি আমি এটা বিশেষ সূত্ৰেৰে ইনফৰমেশ্যন পালোঁ কি ডিমাপুৰৰ পৰা দুজন ব্যক্তিয়ে এখন ৱেগনাৰত এটা লাৰ্জ কোৱান্টিটিৰ ড্ৰাগছ লৈ আহিব বুলি আমাৰ তাত এটা খবৰ এটা আছিলে। সেই খবৰৰ ভিত্তিত অতি কৌশলেৰে আমাৰ টি এছ আই গৌৰৱজ্যোতি মহন্ত।
तो वहीं असम राज्य के तिनसुकिया जिले के अंतर्गत मारीघेरिता में चाय श्रमिकों ने सीए के विरोध में और सरकार की श्रमिक नियमों के खिलाफ जुलूस निकाला। मार्घेरिता के अड़तीस नंबर राजमार्ग में भारी मात्रा में चाय श्रमिकों ने निकल आए और विरोध प्रदर्शन किया। असम चाय मजदूर संघ के जरिए ये जुलूस निकाला गया है। इस जुलूस में हजारों की संख्या में चाय श्रमिकों की उपस्थिति देखने को मिली। तो चलिए फिलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Nation LIVE. नमस्कार।